आरोपी की गिरफतारी के लिए S.P. से लगाई गुहार उत्तरप्रदेश के महोबा जनपद में एक पेडित परिवार ने S.P. महोबा से न्याय की गुहार लगाई है पेडित परिवार का आरोप है कि पुलिस द्वारा मारपीट करने वाले आरोपी को बचाने की कोशिश की जा रही है वहीं आरोपी अभी भी खुले आम घुम रहा है आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर पीडित परिवार ने पुले सदिक्षक महोबस से आरोपी की गिरफ्तारी जल्द किये जाने की अपील की है परिवार का आरोप है कि आरोपी युवक एक दबंग व्यक्ति है जिसने पूरे परिवार को मौत के घाट उतारने की धमकी दी है मामला पनवाडी धना शेतर के सलिया गाओं का है जहां उसी गाओं में रह रहे एक व्यक्ति द्वारा एक महिला के साथ बदसलूकी किये जाने का प्रेकरन सामने आया है पीडित परिवार ने आरोपी युवक दवारा किये गए गलत काम की सूचना पनवाडी थाने पर काफी पूर्व दे दी थी जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया था पीडित परिवार की माने तो थाने में मामला दर्ज होने के बावजूर भी आज तक आरोपी युवक को खाकी द्वारा गिरफतार नहीं किया गया है आरोपी अभी भी फरार है और पुलिस कुछ नहीं कर रही है जिसके चलते पेडित परिवार ने स्पी महोबा की चोखट पर पहुँच न्याय की गुहार लगाई है जिस पर स्पी महोबा ने जल्द कारवाई किये जाने का आश्वासन दिया है आज आप पुलिस अधिच्चक के आए हैं क्या मामला है के दाल पीके मार्पी भी करता है और गंदी हरका से अंदर भी गुषता है और इसके अंदर भी गुषता है मेरे को भी जाली गलोच किया है दादी सास को भी मेरी मारा है क्या नाम है उसका क्यों गाली गलोच करता है? आजाद राजट रोटे कहा का रहने वाला है? ग्राम सलिय ए इसका प्रातना पत्रा आपने पहले कहीं दिया है? हाँ पनमारी थाद है क्या कार रवाय होई? तुछ नहीं जो रहा है कि लोग ने मारा और किसको मारा क्यों मारा? किस बज़े से मारा?